नमस्कार मैं हूँ अंजली और आप देख रहे हैं CNN News तो चले शुरुआ करते हैं आज की प्रेमो खबर से हिमाचल प्रदेश के धरमशाला चेतर के एक गाउं से संबंद रखने वाले अभीशेक समयाल को बच्पन से घर में मिल सेना के अनुशासन का जुनून का असर इसकदर पड़ा की जवानी की दहलीस पर कदम रखते ही उन्होंने देश सेवा का रास्ता चुन लिया परिजन भी अपने बेटे को देश सेवा के लिए फौज में अफसर बना कर भेजने का गर्व कर रही हैं लेफ्टिनेंट बनाकर अभिशेक आज अपने गाउं पहुंचे तो परिजनों और गाउं वालों ने उनका जोरदार स्वागत किया बता दें कि जो अली उकमंडल की पंचायद भाली के गाउं बन्याडी निवासी सेवा निवरत कैप्टन प्रदीप समयाल और मातर कृष्ण देवी का बेटा अभिशेक समयाल को बचपन से ही सेना में अधिकारी बनने का सपना था परिजनों ने भी बेटे के होंसले को बढ़ाया और उनको सेना अधिकारी बनने के लिए जीतोड मेहनत करवाई अभिशेक सेना में कॉंपिटिशन पास करते हुए आर्मी में भरती हुआ है अब अभिशेक ने भारतिय सेना में लेफटनेंट बनकर अपने घरवालों का मा बढ़ाया है वहीं आज अभिशेक के घर पहुचने पर परिवार जनुवा ग्रामीडों द्वारा भव्य स्वजनों सहित ग्रामीडों ने उनको आशिरवाद दिया खबरों में आप तर के लिए वस्त ना ही मिलते हैं फिर ऐसी ही किसी प्रमो खबर के साथ तब तर के लिए नमस्कार और देखते रहें CNN News